Welcome to INEXT exam. आज है 17 अगस्त 2022 और 17 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बेनिंगटन बैटल डे कब मनाया गया है? तो अभी 16 अगस्त को बेनिंगटन बैटल डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, बेनिंगटन बैटल डे। ये सुनने में आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये एक बार एक एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखना। बेनिंगटन बैटल डे 16 अगस्त को मनाया जाता है। एक्चुअल में 1777 में अमेरिकी क्रांतिकारी युद्ध के दौरान बेनिंगटन की लड़ाई में ब्रिटिश सेना पर अमेरिकी और बरमोट बलों की जीत की याद में इसे मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाली बात है, तो अभी 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया गया। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया। 12 अगस्त को ही विश्व हाथी दिवस मनाया गया और विश्व संस्कृत दिवस भी 12 अगस्त को मनाया गया। 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया गया और वर्ल्ड लायन डे भी 10 अगस्त को मनाया गया। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया। 9 अगस्त को ही नागासाकी दिवस भी मनाया गया। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया गया। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस और राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया गया। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई। पिंगली वेंकैया, इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का प्रारंभिक डिजाइन तैयार किया था। 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया। तो अगस्त में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर कितने पुलिस कर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो इस बार के स्वतंत्रता दिवस पर एक हजार बयासी पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। पुलिस पदकों की 11 विभिन्न श्रेणियों में इनको सम्मानित किया गया है, जिसमें से सबसे अधिक 109 वीरता पदक केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल को मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नेट ग्रिड का सीईओ नियुक्त किया गया है? तो अभी पीयूष गोयल को नेट ग्रिड का सीईओ अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाना, ये वो मंत्री वाले पीयूष गोयल नहीं है, ये एक आईएएस अधिकारी हैं और नागालैंड कैडर के हैं। 1994 बैच के ये आईएएस अधिकारी हैं पीयूष गोयल। इनको अभी नेट ग्रिड का सीईओ अपॉइंट किया गया है। अच्छा, नेट ग्रिड ये क्या है? ये एक राष्ट्रीय खुफिया ग्रिड है जो आतंकवाद रोधी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए स्थापित की गई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1909 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। अब इसके सीईओ तो यही बन गए हैं आईएएस अधिकारी पीयूष गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पाकिस्तानी क्रिकेटर को सितारा ए इम्तियाज सम्मान से सम्मानित किया गया? सितारा ए इम्तियाज सम्मान ये पाकिस्तान का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इससे अभी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब पाकिस्तान, तो ये है मैप में पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की करेंसी क्या है? पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शहबाज शरीफ। और पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अल्वी। अच्छा, अभी पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू डीएसपी बनी है मनीषा रोपेटा। भारत और पाकिस्तान के बीच बैक चैनल वार्ता का नेतृत्व करने वाले सत्येंद्र लांबा का भी इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ। और वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान डेरेन सैमी को सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार मिला है। यह है सितारा ए इम्तियाज सम्मान और यह है सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार। ये वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान डेरेन सैमी को मिला है। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Red Cliff line. ऐसे ही पाकिस्तान और अफगानिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Durand line. इंडिया और चाइना को डिवाइड करने वाली लाइन को मैकमोहन लाइन कहते हैं। ऐसे ही अमेरिका और कनाडा को डिवाइड करने वाली लाइन को फोर्टी नाइन्थ पैरेलल कहते हैं। और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइडिंग लाइन है, ये आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ऑपरेशन यात्री सुरक्षा शुरू किया है? तो अभी आरपीएफ ने यात्रियों की सुरक्षा के लिए ऑपरेशन यात्री सुरक्षा शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आरपीएफ यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई? 1959 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डीजी कौन है? संजय चंदर। कौन है? संजय चंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप कहाँ शुरू हुआ है? तो ये अभी कोलकाता में शुरू हुआ है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है डूरंड कप, ये अभी कोलकाता में शुरू हुआ। अच्छा, इंडिया में तीन ही फुटबॉल टूर्नामेंट सबसे ज़्यादा फेमस हैं। पहला है डूरंड कप, दूसरा है इंडियन सुपर लीग और तीसरा है सुपर कप। तो ये तीनों के नाम आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सभी महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी उत्पाद प्रदान करने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो ये देश बन गया है स्कॉटलैंड। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब स्कॉटलैंड, तो ये है मैप में स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड की कैपिटल क्या है? एडनबर्ग। स्कॉटलैंड की करेंसी क्या है? Pound sterling. और स्कॉटलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Nicola Sturgeon. कौन है? Nicola Sturgeon. Next question है, हाल ही में आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में महात्मा गांधी की 23 फीट ऊंची भित्ति प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? तो इसका अनावरण किया है आंध्र प्रदेश के प्रेजेंट टाइम के गवर्नर विश्वभूषण हरिचंद्रन ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आंध्र प्रदेश, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, बात है आंध्र प्रदेश की, तो सबसे पहला क्वेश्चन माइंड में आना चाहिए कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने एनआईएसजी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। कृषि अवसंरचना कोष के उपयोग में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लागू करने का निर्णय अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने लिया। और आंध्र प्रदेश की हैं जानवी डोंगेती, इनको एएटीसी की सबसे कम उम्र की एनालॉग या अंतरिक्ष यात्री बनने का खिताब मिला है। ये एएटीसी की सबसे कम उम्र की एनालॉग अंतरिक्ष यात्री बने हैं। अच्छा, आंध्र प्रदेश में पापीकोंडा नेशनल पार्क है और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क है। आंध्र प्रदेश में कोलेरू लेक है और पुलिकट लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी Kolkata international sea food show की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने देश में आने वाले पर्यटकों के लिए लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया है? तो अभी श्रीलंका ने अपने देश में आने वाले पर्यटकों के लिए लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में श्रीलंका का जो इकोनॉमी है वो मोस्टली टूरिज्म पर बेस्ड था और लॉकडाउन के टाइम पर ये टूरिज्म बिल्कुल ख़त्म हो गया है, इसीलिए आज श्रीलंका की ये स्थिति है। तो श्रीलंका ने अब क्या किया है कि जो पर्यटक आ रहे हैं उनको लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया है, जिससे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम श्रीलंका में रुके और ज़्यादा टाइम रुकेंगे तो ज़्यादा टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा और इकोनॉमी को ग्रोथ मिलेगी। इसलिए श्रीलंका ने ये लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अच्छा, इस मैप में जो आपको श्रीलंका दिख रहा है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी, और शुद्ध हिंदी में से पाक जल डमरू मंडल कहते हैं, इंग्लिश में पाक स्ट्रेट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के तीसरे हवाई अड्डे का नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा रखा गया है? तो अरुणाचल प्रदेश के तीसरे हवाई अड्डे का नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा रखा गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. Next question है, हाल ही में फीफा ने किस देश के फुटबॉल महासंघ को निलंबित किया है? तो अभी फीफा ने अपने देश भारत के फुटबॉल महासंघ को निलंबित कर दिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। फीफा ने फीफा के कानूनों का उल्लंघन करने का आरोप भारतीय फुटबॉल महासंघ पर लगाया और भारतीय फुटबॉल महासंघ को निलंबित कर दिया। अब फीफा यानी कि federation international de football association, इसकी स्थापना कब हुई? 1904 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जूरिक में। और जूरिक कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में। और फीफा के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया है? तो अभी असम के चीफ मिनिस्टर ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, अभी दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 असम के ओरंग नेशनल पार्क को मिला है।
ओरंग नेशनल पार्क, ये असम में है। अच्छा, असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई। ये सात नेशनल पार्क असम में है और पूरे देश में नेशनल पार्क के मामले में असम तीसरे नंबर पे है। अच्छा, जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और काजीरंगा नेशनल पार्क देश का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क बन गया है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। अच्छा, अभी असम के मुख्यमंत्री ने मूल बुनकरों के कल्याण के लिए स्वर्णवीर नारी योजना शुरू की है। चार दिवसीय अम्बुबाची मेला अभी असम में शुरू हुआ है। अच्छा, असम के लोक नृत्य कौन से हैं? बिहू, बगरुम्बा, भोराल और झुमुर। कौन? बिहू, बगरुम्बा, भोराल और झुमुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश ओमिक्रॉन वेरिएंट के लिए वैक्सीन बनाने वाला पहला देश बना है? तो अभी ब्रिटेन ओमिक्रॉन वेरिएंट के लिए वैक्सीन बनाने वाला दुनिया का पहला देश बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने बाजरा मिशन के लिए 2808.39 करोड़ रुपए को मंजूरी दी? तो ये उड़ीसा के मंत्रिमंडल ने दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है वेलर द्वीप और वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण अभी उड़ीसा ने किया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। अच्छा, उड़ीसा में नुआखाई उत्सव मनाया जाता है, रज पर्व मनाया जाता है और चैत्र यात्रा उत्सव भी उड़ीसा में मनाया जाता है। रसीकुलिया बीच है उड़ीसा में, गोल्डन बीच भी उड़ीसा में है। उड़ीसा के दो गांव को अभी सुनामी रेडी डिक्लेयर किया गया था, एक है नोलियासाई और दूसरा है वेंकट रायपुर। इन दोनों गांव के नाम आपको याद रखने हैं। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। उड़ीसा में भितरकनिका नेशनल पार्क है और नंदनकानन चिड़ियाघर है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की? तो अभी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना शुरू की, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 16 वर्ग की पहली खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग 2022 किस शहर में आयोजित की जाएगी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.